तो कैस बीवाइडी ने फाइनली अपनी सील को लांच कर दिया है और जो सील है इनकी वो इनकी फ्लैक्शिप इलेक्रिक स्पोर्ट सेटान है जो कि आप मेरे सामने देख सकते हैं 3.8 S की यहाँ पर आपके पास ब्रेंडिंग मिल जाती है जो कि बताती है कि यह जो कार है वो 0 to 100 क्लेम कर सकती है नियरली 3.8 S में जो कि इसे इंडिया की quickest TV बना देता है अंडर 1 करोड रुपीज प्राइस अगर आप सुनेंगे ना तो आपको लगेगा कि यार इसतना बड़ी है डिजाइन वाली कार का प्राइस जो है वो इतना कमाल का रखा है यहाँ पर बीवाइडी ने जो कि यह 53 ल बाते हैं जिसमें request sensor भी आपको मिल जाता है और अगर बात करें safety की तो यूर अनकैप में इस कार ने 5 स्टार प्राइस रेटिंग अचीव की है और साथ सीज़त अगर बात करें ANCAP की रेटिंग की तो ANCAP की भी रेटिंग इसमें 5 स्टार आपको मिल जाती है BYD ने फाइनली एटो 3 और E6 के बाद अपना 3rd product भी इंडिया में लांच कर दिया है जो कि ये BYD's seal इसे वैसे आज इसका प्रॉपर लांच हो चुका है और लांच होने के बाद इसका जो प्राइस आया है वो बहुती ज्यादा shocking है क्योंकि एक बार आप इसका design language देखो design जो है इतना जाद attractive है कि देखने से ही आप बोलोगे क्या यह हो सकता है यह जो गाड़ी है वो nearly 1 crore को touch करें और साथ जाथ अगर मात करो speed की या acceleration timing की तो उसको देख की भी आप आगे नहीं बोलोगे कि शायद इस गाड़ी जो है वो 1 के लिए कि यह गाड़ी में आपको क्या क्या खास चीज़े मिलती है motor जो है इसकी बहुत ही जादा powerful मिलती है all wheel drive train के साथ यह गाड़ी आपको मिलने वाली है और जहां बात करें इसकी blade batteries के तो बीवाइडी की जो blade batteries है वो अपनी safety के लिए जाती है design language जितना ज़दा कमाल का रखा गया कि आपको यहाँ पे एक feel आएगा कि आप एक ऐसी कार के सामने है जो की जादतार आपको वन क्रोर से उपर ही मिलती है अच्छा यूरा एनकैप ने बीवाइडी सील को फाइव स्टार क्रेस टेस्ट टेस्ट रेटिंग दी है दूसरा एनकैप में ने भी और लास्ट जो विरियंट है अभी मेरे सामने वो है इसका performance विरियंट डिफरेंट डिफरेंट विरियंट के साब से इसकी range वैरी करेगी इसका price वैरी करेगा और इसकी drive train भी वैरी करेगी यानि कि अगर बात करें इसकी base विरियंट dynamic विरियंट की तो उसका जो price शूर होता 41 lakh रुपीज एक्शोरूम प्राइस से और ये विरियंट जोगा वो बेजड होगा rear wheel drive train पे वहीं अगर मैं इस particular top variant की बात करूँ तो ये जो variant है ये इसका performance variant इस वज़े से range भी आपको यहाँ पे जादा मिल जाती है और drive train भी आपको यहाँ पे all wheel drive train मिलती है अब जिस price range में ये launch हुई है और जिस type की आपको इस safety और features आफर कर रही है ये literally इसके price में आने वाली डूसरी EVs के लिए भी एक nightmare बन चुकी है और performance की बात करें तो जितनी ये performance आपको आफर करती है उतना इस price bracket में तो छोड़ो under 1 crore कोई और EV ओफर नहीं करती front के headlamps की बात करें तो यहाँ पे आपको double U floating LED headlamps का setup मिलता है नीचे आपको ripple lamps मिल जाते है काफी जादा aerodynamic design इसमें BYD ने offer किया है इसमें लेकिन BYD का कहना है कि उन्होंने primary जो इसमें focus किया है वो किया है इसकी safety पे ADAS की features की बात करें तो यहाँ पे आपके पास automatic emergency braking adaptive cruise control blind spot detection and lane departure prevention जैसे कुछ features मिल जाते है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं open करा है हमने इसका hood और hood के नीचे आपको मिल जाता है एक frank frank का अगर space की बात करें तो यहाँ पे आपको 50 liters की capacity मिलती है इस गाड़ी की साइज के साब से बहुत ही जाता है और दूसरी बात यहाँ पे आप देखेंगे ना तो पूरा इनको aerodynamic design दिया है जिससे जो गाड़ी है वो हवा से बाते करें यानि की speed जो है वो आपके अच्छे से अच्छी maintain करें और basically आप quickly जो है इस गाड़ी की battery की help से sloping roof line मिल जाती है coupe light design है आपको मिल जाता है लेकिन यहाँ से अगर आप देखेंगे तो यह proper जो एक sedan वाला यहाँ पे character दिया गया है और boot को open करने के लिए यहाँ पे एक button दिया गया है कुछ unique तरह से इसका button दिया गया है आपे यहाँ पे आपको branding की गई है all wheel drive की branding की गई है और यह उनिक चीज़ है कि यहाँ पर से आपको एक connected LED का setup भी यहाँ पे मिल जाता है एक और चीज़ यहाँ नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको डिफ्यूजर भी मिल जाता है डिफ्यूजर पे आपको reverse parking sensors मिल जाते हैं तो यह जो डिफ्यूजर से यह जनरली आपने देखा होगा कि sports car में आपको देखने को मिलता है तो तो सेम उसी तरह कि यहाँ पी भी profile रखी गई है पूरी कार की तो कई अब आता है अपने main topic पे क्योंकि इस type क sports car में लोग interior में बैटना ज्यादा प्रसंद करते हैं यहाँ पर कमाल के मिल जाते हैं और बीवाइडी की screens के आपको खास बात पता ही है अटो 3 में भी आपने देखी होगी कि जो screens है वो प्रॉपर्ली कुछ इस तरह से rotate हो जाती है यानि कि horizontal और vertical setup यहाँ पर आपके पास मिल जाता है screen में बागी यहाँ पर देखेंगे तो crystal की form में आपको यहाँ पर एक transmission मिलता है जो कि basically transmission पूरी तरह से नहीं है इसे drive modes कह सकते है और यहाँ पर D mode मिलता है N है और reverse आपको यहाँ पर मिल जाता है start stop button भी आपको देखने में बहुती जादा interesting लगेगा गाड़ी की width जो है बहुती जादा है इस वज़े से यह जो बीच में आपको central console मिलेगा यह इतना बड़ा मिलता है कि आप अराम से driver और co-driver थोड़ा gap gap लेके बैट सकते हैं और मज़े से अपनी long journey को enjoy कर सकते हैं दूसरा अग देखेंगे तो आपको उस type की sunroof यहाँ पर नहीं मिलते हैं जैसे कि आपको पासंद है मतलब कि यहाँ पर different type की है moonroof आप इसे कह सकते हैं या glass panoramic sunroof आप इसे कह सकते हैं यह जो sunroof है यह basically open नहीं होती है और यहाँ पर आपके पास UV production मिल जाता है अचा स्टेरिंग मिल तो यहाँ पर बहुती जादा sporty steering wheel आपको देखने को मिल जाता है जिसमें आप देखेंगे left side में आपको idas के control मिल जाते हैं यानिकी lane keep assist, autonomous emergency braking यह सब features आपको left side में मिल जाते हैं और right side में देखेंगे तो steering mounted audio and voice controls के buttons मिल जाते हैं flat bottom steering wheel है और 98% battery जो है वो अभी इसकी remaining है और जब मैं इसका drive review आपके लिए ले के आऊंगा तम मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में detail में अभी एक बार आप इसका infotainment system देख लो यह button मैंने प्रेस किया और देख सकते हैं कितना जबर्दस इसका infotainment system जो है वो horizontal से vertical और vertical से horizontal हो जाता है बागी यहाँ पर देख सकते आपको wireless charging की facility मिल जाती है और इतना बड़ा wireless charging setup मिल जाता है कि एक और iPhone यहाँ पर आपका आरम से आराम से आ सकता है कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं और यहाँ पर जैसे मैं आपको बताया था कि crystal की form में आपको transmission मिल जाता है बाकी infotainment system इतना मैसी वह है और features इसने जा लगता है unique लगता है अगर बात करें under thigh support की और recline angle की तो वह भी यहाँ पर काफी जबरदस रखा गया है आमरेस्ट के साथ आप यहाँ पर देख सकते हैं तीन headrest भी आपके पास मिल जाते हैं यह glass roof जो है वह भी बहुत जाद अच्छी लगती है तो guys कैसी लेगे आपको BYD क यह seal आप मुझे नीचे दी comments में जरूर बताएं और अगर कोई query है तो वह भी आप comments में मुझे सकते हैं drive review जल्दी हम try करेंगे आपके लिए इसका link है और अगर आप वीडियो पसंद आते हैं make sure वीडियो को like करना ना बूले channel को subscribe करना ना बूले मिलते हैं आप से एक लिए दी में thanks for watching